ओम नमः शिवाय। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. आपके साथ मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। लेकर आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। देखते हैं कैसा रहेगा इस सप्ताह आपका भाग्य। किसको मिलेगा मनचाहा प्यार, किसको मिलेगी नौकरी में तरक्की, किसको मिलेगा अपने मनपसंद की वस्तु। ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं भृत्यार्तिहं प्रणतपाल भवाब्धिपोतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दम। सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह आपके लिए व्यस्तता से भरा रह सकता है। पिता से सहयोग की प्राप्ति होगी, आय भी अच्छी बनी रहेगी। मंगलवार एवं बुधवार के दिन आय में वृद्धि होगी। नौकरी पेशा जातकों को नए ऑफर भी मिलेंगे। व्यापारी अभी नया कार्य शुरू करने से बचें और विद्यार्थियों के लिए समय बड़ा ही कठिन है। आप पढ़ाई में पीछे छूट सकते हैं, गले में तकलीफ भी हो सकती है और आपको बुखार भी आ सकता है। प्रेम, वैवाहिक जीवन, जातक जीवन साथी से अपनी समस्याओं को शेयर करें। प्रेमियों के मध्य अनबन भी हो सकती है। तो आपके लिए उपाय है कि आप अपने प्रेमी को सफेद रंग के बतख का जोड़ा आर्टिफिशियल गिफ्ट दें। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृषभ राशि के जातकों का सप्ताह का आरंभ अच्छा रहेगा। इस सप्ताह आपको भाग्य का साथ भी मिलेगा और संतान का सहयोग भी प्राप्त होगा। आपकी आर्थिक स्थितियां भी सुधरेंगी। पुराने निवेश से आपको लाभ होगा। कारोबारियों को निवेश से धन की प्राप्ति होगी और नौकरी में परिवर्तन की स्थिति बनेगी। शिक्षा एग्जाम के परिणाम पक्ष में होंगे। स्वास्थ्य लीवर संबंधी समस्या हो सकती है। प्रेम संबंधों में साथी का व्यवहार समझ में नहीं आएगा। जीवन साथी से तनाव बनने का योग है। तो आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं कि आप अपने जीवन साथी के साथ बैठकर खोवा से बनी किसी वस्तु का सेवन करें। इससे आप में और आपके जीवन साथी में प्रेम बना रहेगा। अब आते हैं मिथुन राशि। तो मिथुन राशियों राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह परेशानियों से भरा रहेगा।
आय में गिरावट रहेगी एवं कीमती सामान की गुम होने के योग है। कार्य स्थान पर भी आपको परेशानी भी आ सकती है। उसके पश्चात समय में सुधार आएगा, कार्य में गति आएगी एवं आय में सुधार भी होगा। अटके कार्य भी पूरे होंगे और कारोबारियों को उनके कर्मचारी परेशान भी कर सकते हैं। बेरोजगारों को रोजगार की प्राप्ति भी हो सकती है और शिक्षा प्राप्त करने में आने वाली आर्थिक बाधाएं भी समाप्त होंगी। स्वास्थ्य में आपको कब्ज की समस्या हो सकती है। प्रेम संबंधों में कटुता समाप्त होगी एवं वैवाहिक जीवन में माधुर्य बना रहेगा। आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं। आप आधी किलो मशरूम को एक मिट्टी के घड़े में रखकर किसी मंदिर के पुजारी को दान करें, उससे आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। अब आते हैं कर्क राशि की तरफ। कर्क राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह बहुत ही अच्छा है। आपके सभी आवश्यक कार्य संपन्न हो जाएंगे और नए संपर्क भी बनेंगे एवं योजनाएं आपकी आगे बढ़ेंगी। कारोबारियों को निवेश से लाभ एवं नए सौदे प्राप्त होंगे। नौकरी में तरक्की संभव है। कक्षा में अन्य सहपाठियों से अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आपके पेट में तकलीफ हो सकती है, इसलिए खान पान में ध्यान रखें। प्रेम में विफलता प्राप्त हो सकती है और जीवन साथी से सहयोग की प्राप्ति होगी। आपके लिए मैं उपाय बताने जा रहे हैं। आप एक समी पत्र को भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाकर नित्य प्रति चढ़ाएं, उससे आपको मानसिक शांति मिलेगी और अन्य फायदा भी होगा। अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि में षष्ठम चंद्र की उपस्थिति आंतरिक कलह को समाप्त कर लाभ की स्थिति को बढ़ाने वाली है। इस सप्ताह आपको शुभ सूचनाएं प्राप्त होंगी। कारोबारियों को कर्मचारियों से कठिनाई आ सकती है। नौकरी पेशा जातकों के अधिकारियों का व्यवहार उनके प्रति अनुकूल रहेगा। नए शोध एवं नई बातें जानने की इच्छा प्रबल होगी। दांतों में दर्द की समस्या हो सकती है। प्रेम में अनचाही समस्याएं आ सकती हैं। वैवाहिक जीवन में मतभेद होगा। आपके लिए मैं उपाय बताने जा रहा हूं। आप बुधवार के दिन किन्नरों को दान करें, इससे आपको बहुत बड़ा फायदा होगा। अब आते हैं कन्या राशि की तरफ। तो कन्या राशि के जो जातक हैं, इस सप्ताह आप आधुनिक सुख सुविधाओं को प्राप्त करेंगे और संतान से आपको खुशियां प्राप्त होंगी। पिछड़े हुए कार्यों में गति आने का समय है। आय को भी स्थिर बनाने में सफल रहेंगे एवं योजनाएं एवं लक्ष्य भी पूरे होंगे। व्यापारियों को काम में लाभ मिलेगा। नौकरी पेशा जातकों को कार्यस्थल पर अधिक जिम्मेदारी मिलने की संभावना है। पूर्व में की हुई मेहनत का फल प्राप्त होगा। आपकी आंखों में समस्या हो सकती है। प्रेम, किसी को प्रेम का प्रस्ताव देने जा रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। वैवाहिक जीवन आनंदपूर्ण रहेगा। प्रेम का प्रस्ताव देते समय आप गुलाब का फूल विशेष ध्यान रखें, अपने हाथ में गुलाब का फूल रखें। आपके लिए उपाय जो बता रहे हैं, तो आपके लिए उपाय है, आप चावल और दूध की खीर बना करके किसी भी मंदिर में शुक्रवार के दिन रखें।
अब आते हैं तुला राशि की तरफ। तो तुला राशि में इस सप्ताह राशि में चतुर्थ चंद्र होने से आपकी आय प्रभावित रहेगी। ऐसा भी हो सकता है कि आपका मन अनुचित कार्यों की ओर प्रेरित हो, कार्य में रुकावटें आएंगी जिससे मन उदासीन रहेगा। कारोबारियों को नए प्रस्ताव प्राप्त होंगे। बेरोजगारों को नौकरी पाने में सफलता मिलेगी। जो लोग उच्च शिक्षा पाना चाहते हैं उन्हें उसमें सफलता मिलेगी। शरीर में दर्द एवं कफ की समस्याएं भी हो सकती हैं। प्रेम संबंधों में साथी को कोई भी सलाह देने से बचें, इसका उल्टा असर आपको देखने को मिल सकता है। और कुंवारे लोगों को वैवाहिक प्रस्ताव भी मिलेंगे। तो आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं, आप भगवती के मंदिर में जाकर उनको लाल चुनरी चढ़ाएं। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक वा-, राशि वालों का सप्ताह का आरंभ अच्छा रहेगा, भाग्य का साथ भी मिलेगा, मगर इस सप्ताह आपसे ऐसा कोई कार्य हो सकता है जिससे आपको निराशा प्राप्त होगी और निवेश के लिए आपका समय ठीक नहीं है। बिना विशेषज्ञ की सलाह के कोई कार्य नहीं करें। नौकरी पेशा जातकों के लिए स्थानांतरण संबंधी विवादों में वरिष्ठों की सलाह काम की हो सकती है। अपेक्षित परिणाम नहीं मिलने से और भी अधिक मेहनत करने की प्रेरणा मिलेगी। मामूली सिरदर्द रहेगा और प्रेम प्रसंगों में आपको सफलता मिलेगी। जीवन साथी के साथ तालमेल बैठाने में आसानी होगी। आपके लिए उपाय बताने जा रहे हैं, आप शनिवार के दिन आग के पेड़ पर एक तोला सरसों का तेल चढ़ाएं, इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह स्थायी संपत्ति से लाभ मिलेगा और योजनाओं एवं कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। नए कार्य भी मिलेंगे। प्रोफेशनल व्यापार में निर्णय लेने में देरी नुकसानदायक हो सकती है। लालच देने वाले निवेश से बचें और क्षमता से अधिक बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम प्रसंगों के लिए समय आपका अनुकूल है, आपका समय ठीक है और आपको जीवन साथी का सहयोग भी मिलेगा। आपके लिए उपाय है कि आप सोमवार से भगवान शिव का चालीसा का पाठ करें। अब आते हैं मकर राशि की तरफ। तो मकर राशि के जातकों को इस सप्ताह राशि में विष योग का निर्माण है। यह समय आपके लिए परेशानियों से भरा हुआ है। किसी से भी मदद की आशा करना बेकार रहेगा। कहीं भी निवेश करने से बचें और नई योजनाओं के क्रियान्वयन में देरी होगी। व्यापार में नए अवसर लाभप्रद होंगे। नौकरी पेशा लोगों को परेशानियों का सामना भी करना पड़ेगा और विद्यार्थियों के लिए यह सप्ताह मिला जुला रहने वाला है। मेहनत करने वालों को भी अपेक्षित परिणाम प्राप्त करने में कठिनाई होगी। स्वास्थ्य संबंधी कोई भी समस्या नहीं होगी। प्रेम में सफलता मिलेगी और जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। आपके लिए उपाय बताने जा रहे हैं, आप एक लोटा में दूध, चीनी और जल मिलाकर भगवान शिव के लिए अर्पण करें।
अब आते हैं कुंभ राशि। तो कुंभ राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह अपने आवश्यक कार्यों को टाल देना चाहिए, क्योंकि आप उन्हें अगर पूरा भी करना चाहेंगे तो अभी पूरा नहीं कर पाएंगे। अपने मन की बातों को मन में रखने का समय है। इस सप्ताह अनावश्यक व्यय भी, व्यय भी होंगे और निवेश के लिए समय अच्छा है। व्यापार में नए अवसर प्राप्त होंगे। नौकरी पेशा जातकों का प्रमोशन हो सकता है। पेट एवं पैर में दर्द के साथ ही थकावट भी महसूस होगी। प्रेम प्रसंगों से आपको दूर रहने की सलाह देते हैं। विवाहित जातक अपने जीवन साथी पर विश्वास बनाकर रखें। और आपके लिए उपाय बताने जा रहे हैं, आप नित्य प्रति हनुमान चालीसा का पाठ करें। अब आते हैं मीन राशि। तो मीन राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह अच्छा रहेगा। आपके सभी कार्य योजनाबद्ध ढंग से संपन्न होंगे, आय भी अच्छी बनी रहेगी और कारोबारी लंबे निवेश करने से बचें और अनजानों की बातों का भरोसा नहीं करें। नौकरी में परिवर्तन का योग है। विद्यार्थी जैसे परिणामों की उम्मीद कर रहे हैं उन्हें वैसे ही परिणाम भी प्राप्त होंगे। इस समय विषय परिवर्तन का विचार ठीक नहीं होगा। स्वास्थ्य में सुधार होगा। मामूली मौसमी रोग हो सकती है। प्रेम प्रसंगों में सावधानी बरतनी होगी और अगर आप किसी को प्रेम का प्रस्ताव देने जा रहे हैं तो सफलता मिलने के आसार कम है। शादीशुदा जातकों को जीवन साथी से झगड़ा भी हो सकता है। तो आपके लिए मैं जो उपाय बताने जा रहे हैं, आप बृहस्पतिवार को व्रत करें और अपने सिर से चार नींबू बालकर केला के पेड़ की जड़ में चढ़ाएं। इससे आपको निश्चित ही लाभ। रोगान शेषान अपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भीष्टा त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितां आश्रयतां प्रियांति। ओम नमः शिवाय। नमस्कार। अगले सप्ताह फिर हाजिर होंगे आपके नए भविष्य फल के साथ।